Behind closed doors, I'm a fool for your love.
Hello guys, welcome back to BSW stocks and finance. मैं निकेत बसवानी फिर से आपका स्वागत करता हूं मेरी चैनल पे। आपको याद होगा पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था एक फंडामेंटल एनालिसिस का एक सीक्रेट स्ट्रेटेजी। वो स्ट्रेटेजी में मैंने आपको दो एग्जांपल्स भी दिए थे जो कॉस्ट प्राइस पे थे, और एक था उसमें से कोटक बैंक, दूसरा था एचसीएल टेक। उसमें से एचसीएल टेक अपना फर्स्ट टारगेट ऑलरेडी अचीव कर चुका है विद इन फ्यू डेज। जैसे कि आप देख सुन सकते हैं, देख सकते हैं, जाके देख लीजिए सर्च करके, with in few days HCL Tech अपना फर्स्ट टारगेट अचीव कर चुका है। स्विंग ट्रेड था वो। एंड कोटक बैंक भी निकल चुका है ऊपर की राह पे। 1765 के आसपास हमारी बाइंग थी और 1801, 2 या 3 तक जाके आया है ये फ्राइडे को। तो आप सोच सकते हैं वो स्ट्रेटेजी काम डेफिनेटली कर रही है। जो हमने जोन्स बना के दिए थे वो डेफिनेटली वर्क कर रहे हैं। तो वो जोन्स क्या थे, वो चार्ट्स क्या थे जो मैंने आपको उस वीडियो में बताए थे, जिन्होंने नहीं देखी है वो भी जाके देख सकते हैं, ऊपर आई पे आएगा। तो वो जोन्स क्या थे, वो चार्ट्स क्या थे, वो कैंडल्स क्या थी, एंड वो जोन्स जो मैं आपको दिखा रहा था, रिजेक्शंस ले रहे थे प्राइसेस एचसीएल टेक में, एंड मैंने वो क्या बेसिस पे जज किया था कि ऊपर जाना जरूरी है इसका या जो भी है। फंडामेंटल रीजंस तो थे बट टेक्निकल रीजंस भी थे। तो ये वीडियो में हम technical analysis सीखने वाले हैं। यस डेफिनेटली कंप्लीट बेसिक से लेके एडवांस तक। एडवांस में मैं आपको स्ट्रेटेजीज ये वीडियो में नहीं बताऊंगा, लेकिन स्ट्रेटेजीज हम दूसरी वीडियोस में कवर करेंगे, बट बेसिक से एडवांस तक मैं आपको stockmarket के technical analysis के ऊपर ये वीडियो बना के दे रहा हूं। तो बने रहिए एंड तक, गलती से भी स्किप मत करना, अदरवाइज मिस कर जाओगे। और बिगिनर हो तो, तो बिल्कुल भी गलती से स्किप मत करना, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगली स्क्रीन पे।
स्वागत नहीं करोगे आप हमारा?
तो अगर आपको technical analysis सीखना है तो आपको सबसे पहले candlestick का फंडा समझना पड़ेगा, because candlestick is the foundation of technical analysis. तो जैसे कि आप अभी लाइव स्क्रीन पे देख सकते हैं, दो कैंडल्स बनी हुई है, एक ग्रीन है और एक रेड है। ग्रीन में आप देख सकते हैं कि ओपन नीचे शो कर रहा है, क्लोज ऊपर शो कर रहा है, और रेड में ओपन ऊपर है, क्लोज नीचे है। यानी कि वो कैंडल उधर ओपन हुई थी और क्लोज उधर हुई है। तो ये हाई और लो क्या है? जो आप बीच में जो पतली डंडियाँ देख रहे हो जो हाई और लो की तरफ है, वो ये शो करती है कि उस स्पेसिफिक टाइम पीरियड में प्राइस उधर से उधर तक जा चुका है, बट ओपन उधर हुआ है और क्लोज उधर हुआ है, नीचे भी जा चुका है और ऊपर भी जा चुका है, लेकिन क्लोज उधर हुआ है। और उधर भी आप सेम ऐसे देख सकते हैं कि ऊपर भी जा चुका है, नीचे भी जा चुका है, लेकिन क्लोज इधर हुआ है। जो पतली डंडी आप देख रहे हैं उसको कहते हैं विक, और जो बॉक्सेस दिख रहे हैं आप, boxes green and red colour के बॉक्सेस, उसको कहते हैं बॉडी, कैंडल की भाषा में, technical analysis की भाषा में, ठीक है। तो अब देखो मैं आपको बताता हूँ, कैंडल्स अलग अलग टाइम पीरियड्स की होती है, 5 minute, 10 minute, 15, 1 day, 1 hour, 4 hours. तो ये क्या इंडिकेट करती है कि वो स्पेसिफिक एक कैंडल अगर 5 मिनट की है तो 5 मिनट में उसने क्या मोमेंट दिखाया वो ये कैंडल दिखाती है। लेट्स टेक एन एग्जाम्पल, ठीक है।
चलिए मान लेते हैं ये जो कैंडल आप देख रहे हैं वो फाइव मिनट की है। तो इसका मतलब ये है कि वो फाइव मिनट के अंदर स्टॉक का प्राइस ओपन इधर हुआ था और नीचे तक लो गया था और ऊपर हाई भी जाके आया था, बट क्लोज बीच में हुआ है, जहाँ पे क्लोज लिखा हुआ आ रहा है वहाँ पे हुआ है। समझ रहे हैं आप? काफ़ी सिंपल है, इसको कॉम्प्लेक्स मत बनाइए, एकदम सिंपल है। फाइव मिनट में आपको दिखा रहा है ओपन किधर हुआ है, लो किधर तक जा चुका है, हाई किधर तक जा चुका है, लेकिन क्लोज किधर हुआ है। क्लोज यानी कि फाइव मिनट जब खत्म हुए थे तब वो प्राइस कहाँ पे क्लोज हुआ है, ठीक है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
स्वागत नहीं करोगे आप हमारा?
तो ये हम आ चुके हैं candlestick चार्ट्स के ऊपर। तो आप तो ये सोच रहे होंगे ये तो पूरे डिफरेंट टाइप के चार्ट्स हैं, आपने मैंने जो पिछले फोटो में बताया था वैसी कैंडल्स तो है ही नहीं। दरअसल कैंडल्स वही है, बट उनका high, open, low and close different different है। ग्रीन एंड रेड कैंडल्स ही हैं सारे के सारे, बट उनका हाई, ओपन, क्लोज, लो ये सब डिफरेंट डिफरेंट है। आप देख सकते हैं सब कैंडल्स अलग अलग टाइप की है, सारी की सारी कैंडल्स अलग अलग टाइप की है। तो मैं आपको एक्सप्लेन करना शुरू करता हूँ। आप देख सकते हैं हर एक कैंडल के बीच में पाँच पाँच मिनट का डिफरेंस है, ठीक है, विजिबल, ओके। तो चलिए बात करते हैं। ये कैंडल ओपन हुई थी नीचे, ऊपर गई ओपन, क्लोज ऊपर हुई, देख सकते हैं क्लियर, और इधर तक का हाई बना चुकी है, ठीक है, और लो कितना बना चुकी है देखते हैं, लो इधर तक आ चुकी है, ठीक है, क्लियरली विजिबल। इधर तक नीचे आया है प्राइस ऊपर से, फिर ऊपर वापस चला गया, नीचे तक आया प्राइस, फिर वापस ऊपर चला गया और यहाँ पे आके क्लोज हो गया, या तो फिर यहाँ हाई आके नीचे आके क्लोज हो गया। फिर नेक्स्ट फाइव मिनट में क्या हुआ, तो चलिए नेक्स्ट फाइव मिनट में यहाँ पे ओपन हुआ प्राइस, फिर ऊपर गया थोड़ा सा, फिर वापस से नीचे आना शुरू हुआ, नीचे आया, नीचे आया, नीचे आया, नीचे आया, यहाँ का लो बनाया, यानी वो फाइव मिनट के अंदर वो स्टॉक इधर तक नीचे गया, लेकिन यहाँ पे आके क्लोज हो गया। देख सकते हैं क्लियरली विजिबल है, समझ आ गई एकदम सिंपल भाषा में। अब मैं आप, आप साइड में देख सकते हैं प्राइस यहाँ पे ओपन हुआ three five three five four के आसपास ओपन हुआ, ऊपर हाई जाके आया three five three six two और नीचे लो बनाया है three five two four zero का, ठीक है, क्लियरली विजिबल है। बट क्लोज किधर हुआ, three five two six eight के आसपास क्लोज हुआ। तो ये सब आप समझ सकते हैं, इतना कुछ कॉम्प्लेक्स नहीं है, ठीक है। तो अपन थोड़ा आगे बढ़ते हैं। सब कैंडल्स अलग अलग टाइप के, ठीक है। आपको सर्च करना है तो आप tradingview डॉट कॉम पे जाके चार्ट्स देख सकते हैं।
स्वागत नहीं करोगे आप हमारा?
वैसे ट्रेडिंग में ना indicators काफ़ी अच्छा काम करते हैं। Indicators, indicators के नाम में ही आपको पता चल जाती है कि वो आपको इंडिकेट करते हैं कि पॉसिबिलिटी क्या है कुछ होने की। आप ऊपर देख सकते हैं indicators पे मैंने क्लिक करते ही ये पॉपअप आ गया, ठीक है। अब indicators में आपके पास बहुत सारे indicators होंगे, आपको सारे दिख रहे हैं, आप इसमें से कोई भी देख सकते हैं, पर फिलहाल मैं आपको दो तीन एग्जाम्पल ही दूंगा। तो चलिए देखते हैं सबसे पॉपुलर इंडिकेटर जो सब लोग यूज़ करते हैं वो है Macd।
Macd, यानी कि मूविंग एवरेज कन्वर्जेंस डाइवर्जेंस, ठीक है, दिख रहा है आपको। इस पर क्लिक कर देंगे तो ये हमारी चार्ट्स के ऊपर आ जाएगा। मैं इसको जूम कर लेता हूँ ताकि आप अच्छे से देख सकें। अब ठीक है, अभी क्लियर व्यू आ गया। तो आप ये देख सकते हैं दो लाइंस आ गई है इंडिकेटर लगाते ही, नीचे कुछ आ गया, ये ब्लू लाइन और एक रेड लाइन आ गई है और एक दूसरे को क्रॉस ओवर कर रही है, वो लाइंस विजिबल है। अब इसका फंडा क्या है कि ये देखो, रेड लाइन जब ऊपर आती है ब्लू लाइन नीचे जाती है तो प्राइस भी नीचे चला जाता है। ब्लू लाइन जब ऊपर आती है रेड लाइन नीचे जाती है तो देखो प्राइस भी ऊपर चला जाता है। क्लियर विजिबल है, ठीक है। ये है Macd का काम। और एग्जांपल देता हूँ मैं आपको, यहाँ देख सकते हैं रेड लाइन ऊपर आ गई, ब्लू लाइन नीचे चली गई, तो प्राइस देखिए नीचे चला गया, ठीक है। सेम आगे हो रहा है, ब्लू लाइन ऊपर आ रही है, रेड नीचे आ रही है, तो प्राइस ऊपर चला गया, ठीक है। हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं है ये इंडिकेटर, जस्ट आपकी ट्रेडिंग में थोड़ी बहुत मदद कर सकता है। एक और एग्जांपल यहाँ पे क्लियरली विजिबल है, ठीक है। और मैं आपको दो तीन एग्जांपल्स दिखा देता हूँ इस चीज़ के। आप यहाँ पे देखिए बहुत अच्छा डाइवर्जेंस है, आई मीन क्रॉस ओवर है, यहाँ पे क्रॉस ओवर हुआ है, देख सकते हैं, फिर प्राइस ऊपर चला गया है, ठीक है। अब एग्जिट आप कहाँ करते हैं वो आपके ऊपर है, यहीं पे भी कर सकते हैं, नीचे वेट कर सकते हैं ऊपर की, तो एग्जिट आपके ऊपर है। बट ये इंडिकेटर हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है, कभी कभी आपको धोखा भी दे देगा, तो इसको आप दूसरे दो तीन इंडिकेटर के साथ मैच करके करें तो अच्छा है। आप देख सकते हैं काफ़ी सारे अच्छे अच्छे क्रॉस ओवर्स होने पे मूवमेंट्स आ रही है डायरेक्शन पे, ठीक है। चलिए अब दूसरे इंडिकेटर की बात करते हैं। मैं सारे इंडिकेटर्स तो कवर नहीं करूंगा, आपको कुछ कुछ इंडिकेटर्स के बारे में ही बताने वाला हूँ। ऐसे तो बहुत सारे इंडिकेटर्स हैं, आप देख सकते हैं tradingview डॉट कॉम पे। अभी हम बात करते हैं बॉलिंगर बैंड्स देख लेते हैं। सारे इंडिकेटर्स नहीं है, बॉलिंगर बैंड्स भी अच्छा एक इंडिकेटर है, मैं आपको इसको भी जूम करके दिखाता हूँ। मेरा नेट ज़रा सा स्लो है तो थोड़ा सा डिले हो सकता है आने में। ये जो मैं इंडिकेटर्स आपको दिखा रहा हूँ वो मोस्ट यूज्ड है, ज़्यादातर लोग यूज़ करते हैं। ये देखिए ऊपर एक लाइन आ गई, नीचे एक लाइन आ गई और एक बीच में एक लाइन आ गई। इसका इंडिकेशन क्या है, नीचे जब टच करता है बैंड को तो ऊपर जाता है प्राइस। अब प्राइस ऊपर वाली बैंड को टच करता है तो वापस नीचे वाली बैंड तक आता है, ठीक है। इस इंडिकेटर का ये फंडा है। देखिए ऊपर जब टच करता है प्राइस बैंड के बैंड को तो नीचे वाले बैंड तक आता है प्राइस, नीचे टच करता है तो ऊपर जाता है, ठीक है। इसका आप यूज़ कर सकते हैं ट्रेडिंग करते टाइम। ये भी हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं है, पहले से आपको बता दूं, कोई भी इंडिकेटर हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं है, ना ही फिफ्टी परसेंट एक्यूरेट। हाँ, फिफ्टी सिक्सटी परसेंटेज कुछ कुछ इंडिकेटर्स एक्यूरेट हैं। बहुत सारे आप सारे देख सकते हैं, लेकिन कोई भी आपको फिफ्टी सिक्सटी परसेंटेज के ऊपर एक्यूरेट नहीं मिलेगा। आप चाहें तो दो तीन कंबाइन करके यूज़ कर सकते हैं और price action का यूज़ करके कर सकते हैं। अब मैं मूविंग एवरेज आपको दिखा देता हूँ, ये भी बहुत यूज्ड है, बहुत लोग यूज़ करते हैं इसको। मूविंग एवरेज क्या होता है, जैसे इसमें नाइन नाइन लिखा हुआ है एम ए, यानी कि नौ दिन का एवरेज प्राइस जो होता है, ये लाइन दिख रही है ना, वो लाइन इंडिकेट करती है कि नौ दिन, पिछले नौ दिन का एवरेज प्राइस ये हो रहा है, ठीक है। अब इसको आप चेंज भी कर सकते हैं सेटिंग्स को।
नाइन को आप कन्वर्ट करके इनपुट्स में नाइन को एटीन कर सकते हैं, यानी कि पिछले एटीन दिन का एवरेज प्राइस क्या होना चाहिए वो दिखाएगा। इसको हम फिफ्टी में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। फिफ्टी में कन्वर्ट करके मैं आपको कुछ दिखाता हूँ। देखो फिफ्टी में कन्वर्ट कर दिया, अभी देखिए चेंज हो गया, ठीक है, बहुत बड़ा हो गया, क्लियर एंड विजिबल। तो अब आप यहाँ देख सकते हैं ये जब प्राइस ये लाइन को तोड़ के ऊपर जाता है तो कितना ऊपर चला जाता है। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं प्राइस ने जब ब्रेक किया ये लाइन को तो कैसे ऊपर चला गया, ठीक है। लोग इसका यूज़ इसलिए करते हैं। काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स हैं, आप ढूंढ सकते हैं और price action का यूज़ करके भी आप ट्रेड कर सकते हैं इस चीज़ को। अब दूसरा मैं आपको एग्जांपल देता हूँ इसमें ही, हाँ बाइंग का दे दिया, अभी सेलिंग का एग्जांपल देख सकते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे प्राइस ने ये लाइन तोड़ी, ठीक है, नीचे गया, फिर देख सकते हैं कितना अच्छा शार्प फॉल आया है नीचे की तरफ। ये काम करता है moving average as an indicator. ये बाय किया, ऊपर चला गया, बट ये भी हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट नहीं है, इसमें भी आपके स्टॉप लॉसेस हिट हो सकते हैं। तो गाइज अभी के लिए पार्ट वन में सिर्फ इतना ही। पार्ट टू में हम बाकी के पॉइंट्स कवर करने वाले हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। एंड सबसे इंपॉर्टेंट जो price action है वो हम पार्ट टू में कवर करेंगे। तो ये वीडियो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर लीजिए।
Behind closed doors, I'm a fool for your love.